स्वागत है आप सभी का latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, आपने इमर्जिंग इंडिया का पिछले साल का वीडियो तो देखा ही होगा, लेकिन ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का भी वीडियो आया है, तो उसी पर आज का मिक्स रिएक्शन हम देखने जा रहे हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इनक्रेडिबल इंडिया की इस इनक्रेडिबल वीडियो में।
नमस्कार। ओह
आज हम आपको भारत की एक ऐसी जर्नी पर ले जाएंगे जिसमें देश के सभी पहलुओं को शामिल किया गया है।
नाइस, दिल
वैसे एक सौ इकतालीस करोड़ पॉपुलेशन के साथ भारत पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग दुनिया का सबसे बड़ा देश बन चुका है। वहीं लगभग तीन मिलियन स्क्वायर किलोमीटर एरिया के चलते भारत एरिया के हिसाब से दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है, जो अपने इतिहास, परंपराओं, त्योहारों, भोजन और लोगों के लिए जाना जाता है।
ओहो
इकोनॉमी और इंडस्ट्री के मामले में तीन पॉइंट पाँच ट्रिलियन डॉलर के साथ भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी है।
हम्म
भारत में एग्रीकल्चर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है, जहां देश की पचास परसेंट से अधिक आबादी कृषि से संबंधित गतिविधियों में काम करती है।
यप
भारत अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जैसे चावल, गेहूं, गन्ना, चाय और मसालों के लिए भी काफी फेमस है।
हाँ ओहो हो क्या बात, साइबर सिटी गुड़गांव, बेंगलुरु हैदराबाद। हम्म
भारत के प्रमुख उद्योगों में टेक्सटाइल, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, फार्मास्यूटिकल्स और ऑटोमोबाइल शामिल हैं, जिसमें टाटा, रिलायंस और इंफोसिस जैसी देश की कुछ प्रमुख और बड़ी कंपनियों की अहम हिस्सेदारी है।
हाँ हम्म
भारत अपने हैंडीक्राफ्ट के लिए भी काफी फेमस है, जो दुनिया भर में एक्सपोर्ट किया जाता है और अपनी पॉपुलेशन के कारण इंडिया एंटरप्रेन्योर और इन्वेस्टर्स के लिए काफी बेहतर अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करता है।
यप
वहीं इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में पिछले कुछ सालों में भारत ने अलग अलग एरियाज में अपने इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण में महत्वपूर्ण प्रगति की है। भारत के पास देश के विभिन्न क्षेत्रों को जोड़ने वाली सड़कें, रेलवे, हवाई अड्डे और सी पोर्ट्स का एक बड़ा नेटवर्क है। साथ ही देश में कनेक्टिविटी और ट्रांसपोर्टेशन में सुधार के लिए कई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं।
हम्म
इसके अलावा देश में सस्टेनेबल और स्मार्ट शहरों के विकास के लिए स्मार्ट सिटी मिशन भी लॉन्च किया गया है।
ओह
इंडिया रिन्यूएबल एनर्जी के एरिया में भी काफी अच्छी प्रोग्रेस कर रहा है, जिसके चलते विंड एनर्जी के अलावा सोलर एनर्जी के मामले में भी भारत दुनिया के लार्जेस्ट सोलर एनर्जी प्रोड्यूसर में से एक है।
हाँ क्या बात है।
अब बात करें डिफेंस की तो इंडियन आर्म फोर्सेस दुनिया की सबसे मजबूत और लार्जेस्ट मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन में शामिल है।
हाँ।
वहीं बात करें एजुकेशन की तो भारत ने पंद्रह लाख से अधिक स्कूलों और आठ सौ पचास यूनिवर्सिटीज के साथ एजुकेशन सेक्टर में सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस की है, जिसमें इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट दुनिया के कुछ टॉप एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, जिस वजह से दुनिया के कुछ सबसे सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर और बिजनेस लीडर्स भारत का नाम रोशन कर रहे हैं।
हाँ। हाँ, स्पोर्ट्स।
साथ ही स्पोर्ट्स में भी भारत का कल्चर काफ़ी रिच और डाइवर्स है, जिसमें पूरे देश में ट्रेडिशनल और मॉडर्न खेल खेले जाते हैं। जबकि हेल्थ केयर देश के विकास का एक और महत्वपूर्ण पहलू है और भारत ने इस सेक्टर में महत्वपूर्ण प्रगति की है। भारत में अस्पतालों और मेडिकल फैसिलिटीज का एक विशाल नेटवर्क है।
ये क्या है? हॉस्पिटल। वाह।
इस वजह से भारत मेडिकल टूरिज्म का एक केंद्र भी है, जहां दुनिया भर से लोग मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए भारत आते हैं।
हम्म या
भारत में दुनिया के कुछ बेहतरीन हॉस्पिटल्स और मेडिकल फैसिलिटीज हैं, जो अफोर्डेबल प्राइसेस पर quality health care service provide करती है।
सही है। तीन परसेंट।
वहीं इंडियन फिल्म इंडस्ट्री बीस से भी ज़्यादा लैंग्वेजेस में हर साल करीब पंद्रह सौ से दो हज़ार फिल्म्स के साथ दुनिया में सबसे ज़्यादा फिल्म प्रोड्यूस करता है और बॉक्स ऑफिस के मामले में यह टॉप फाइव में आता है।
वाह। Are are
culture और ट्रेडिशन की बात करें तो भारत अपने डाइवर्स कल्चर और ट्रेडिशन के लिए जाना जाता है, जो एक राज्य से दूसरे राज्य में अलग होता है, जिसके कारण देश में बाईस से अधिक ऑफिशियल लैंग्वेज हैं और हर एक स्टेट की अपनी यूनिक लैंग्वेज, कस्टम्स और ट्रेडिशंस हैं।
जाना जाता है। हम्म हम्म
वहीं भारत अपने त्योहारों के लिए भी जाना जाता है, जिसमें दिवाली, होली, ईद, गुरु पर्व और क्रिसमस भारत में मनाए जाने वाले कुछ प्रमुख त्यौहार हैं।
बहुत सारे त्यौहार है वैसे तो हमारे यहाँ इंडिया के।
भारत अपनी रिच हिस्ट्री के कारण भी काफ़ी फेमस है, जिसमें ताजमहल, लाल किला और कुतुब मीनार जैसे कई और मॉन्यूमेंट्स शामिल हैं, जो देश की विरासत को दर्शाते हैं।
हम्म
वहीं भरतनाट्यम, कथकली और कुचिपुड़ी जैसे क्लासिकल डांस के साथ भारत में म्यूजिक, आर्ट और डांस की अद्भुत परंपरा है।
साथ ही भारत अपने विविध और टेस्टी खाने के लिए भी दुनिया भर में मशहूर है।
पानी पूरी। हाँ।
वहीं अपनी ज्योग्राफिक लोकेशन की वजह से भारत का लैंडस्केप काफ़ी डाइवर्स है,
हम्म।
जिसमें हिमालय जैसे माउंटेन्स, गंगा, यमुना और ब्रह्मपुत्र जैसी नदियां,
क्या व्यू था। गंगोत्री। नाइस। क्या
साथ ही दुनिया के सबसे बड़े रेगिस्तान में से एक थार डेजर्ट के साथ साथ घने जंगल और बीचेस शामिल हैं।
हम्म लक्षद्वीप।
अब बात करते हैं क्लाइमेट की, तो भारत में गर्मी, सर्दी और मॉनसून तीन मुख्य मौसम है, जिसमें देश के ज्यादातर हिस्सों में चालीस से पैंतालीस डिग्री सेल्सियस वाली भयंकर गर्मी के अलावा मॉनसून का मौसम देश के अधिकतर हिस्सों में भारी बारिश लाता है, जो फार्मिंग के लिए काफी जरूरी होता है।
हो हो। हाँ।
वहीं सर्दी का मौसम आमतौर पर काफी ठंडा होता है। भारत अपनी टूरिज्म इंडस्ट्री के लिए भी जाना जाता है। यहाँ पर हर साल लाखों पर्यटक आते हैं, जिसमें आगरा में स्थित ताजमहल दुनिया के सात अजूबों में से एक है और एक मेजर टूरिस्ट अट्रैक्शन है। इसके अलावा पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशंस में अमृतसर में स्वर्ण मंदिर, महाराष्ट्र में अजंता और अलोरा की गुफाएं और केरल के बैकवाटर शामिल हैं।
हम्म।
वैसे वाइल्ड लाइफ की बात करें तो भारत में पाँच सौ से अधिक वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और सौ नेशनल पार्क के साथ अलग अलग प्रकार के फ्लोरा और फौना भी मौजूद हैं।
नाइस।
कुछ पॉपुलर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में Jim Corbett national park, Bandhavgarh national park और काजीरंगा नेशनल पार्क शामिल हैं। तो आशा करते हैं इस वीडियो में आपको देश की सुंदरता और कई महत्वपूर्ण चीजों की झलक मिली होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
जय हिंद।
एंड हुई पड़ी है। जैसा भाई ने बताया ना कि भाई एक व्यूज जो उन्होंने बताया ना कि भाई आपको आएंगे, वो तो भाई कमाल के आए हैं, यकीन माने इतने कमाल के।
हम्म। ग्रेट इंडिया टू भी हमने भाई किया था कवर, लेकिन ये कि हैं
हाँ, why is India great?
ओए होए यार,
Why is India great?
और लेकिन ये जो इनक्रेडिबल इंडिया अब इमर्जिंग इंडिया अब आया ना यार, भाई ने एंड कर दिया यार, स्टार्ट से
हम्म। हम्म।
यकीन जाने हम सोच ही नहीं सकते थे यार ये चीज हमें देखने को मिलेगी।
एयरपोर्ट्स। मैं कहता हूँ कि इसमें।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो थी और इस आठ मिनट के वीडियो में पूरे इंडिया की झलक दिखा दी और कुछ कई सारी इन्फॉर्मेशन भी उन्होंने इस वीडियो में दी है। और जिस चीज़ के लिए इंडिया जाना जाता है, हमारा culture, infrastructure, technology, education, health, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे यहाँ की खास है, उनके बारे में भी बताया। और जिस तरीके से आ, उनके ड्रोन शॉट्स भी कई सारी जगहों के दिखाए, बहुत ही खूबसूरत इस आ, तरीके से इस वीडियो को बनाया था। और जो हमारे देश में अलग अलग राज्य में अलग अलग कल्चर लैंग्वेज है उसका भी बताया है। तो आपके क्या विचार है वो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।